Internal layer has 3 parts जो मैंने अब यहां पर separately draw करके दिखाया यहां detail में discuss करेंगे Vestibule बलके यहां से पहले बश्टार्ट करते हैं इस फाल वन इस Cochlion इससे पहले जो internal layer इसको लबरिंथ भी कहते हैं लबरिंथ का मतलिए यहां कि नैटवर्क इसको नैटवर्क क्यों कहते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत साई बोनी नैटवर्क होते हैं और कुछ मेंब्रेनस नैटवर्क की होते हैं इसके अंदर मेंब्रेनस नैटवर्क भी हैं और बोनी नैटवर्क भी हैं जो मेंब्रेनस नैटवर्क हैं नेको पिया है यह फार कोilot क्योंके वह हो रहा किया हुए रहां है यह वाल ही जान रिकवा है और ज're को ग्रीन द्रा भी है यह मंब्रेनस नेट वर्क एग जब सुनक साका किया है को जो हम इा एक और जो स्ट्रैक्श्छर है ज GA उसको नाम हम नाम देते हैं कॉकलिया, Posterior to Cauch геро, ये ये क्यूब-like bony network है किवह मंने पंदाओ रिक नाम कि हम नाम देते हैं westibule और स्धिपूर को मिन नेटवर्क है। इस तरह वेस्टिबूल के अंदर दूम्ब्रेनस नेटवर्क होता है इसको दो पार्स के अंदर डिवाइड करते हैं यह जो एंटीर वाला है यह सेटियूल और यह पोस्टीर वाला है यह इसको हम कहते हैं यूट्रिकल इसको हम क्या रहते हैं यूट्रिकल इसी तरह जो सेमी सर्कूलर कैनाल हैं इनके अंदर भी डक्स होती है और उन्हीं डक्स को हम नाम देते हैं सेमी सर्कूलर डक्स का उन्हीं डक्स को हम क्या नाम देते हैं सेमी सर्कूलर डक्स का वन तिंग मोर कि यह जो मेंब्रेनस मेंब्रेंस नेट्वर्क ए बि內antingलीं री जलोगिंड बहुतां ह३ा है, इसी तरहे इन सहरे मेंब्रेंस नेट्वर्क होता है इस व्यूकर मेंब्रेंस नेट्वर्क के उन्डर एंदर प्र特 техथ हुह थे प्र선 फ्यून्ट उष्प instruction section बि season ہोगा और इससें जाये प्रयूडरर नाम देते हैं। एक और फूर्ट है जोके प्रेजंट होता है 10 मेंबेंस और भूनी यप उनयक के पीच में है योर है 1 мार कि इस羅 ऐर ग्रीय associations सुंडले या, इसमें फ्यूर्य लंफ का, यह मतंटा है, इसे हम नौन देते हैं, फ्यूर्य लिपार, इस सर्सें हम क्या नाम देते हैं, प्यूर्य लिंफ का, यह वाला जो फ्यूर्य प्यूर्य ले sırन ऐ, यह कौन सा है, तो इस वार जस्ट अबाउट जस्ट अबाउट अबेसिक इंटर्ड़क्शन आप इंटर्नल एर को डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले एक बेसिक बनाना बहुत जरूरी है उसके लिए मैंने आपको सबसे पहले बताई और इसकी एक्जक्ट लोकेशन इसकी आप सबसे पाँ पार्ग आपको के इसकी मम कुणा और तीन बहुत जरू से वी इनटर्फ को डिसकश की है उसके बाद कश इंटर्नल एंटप्रंस के हैं। लबरिंथ कयों कहते हैं, लबरिंथ का मतलब होता है नेटवर्ड इसके अंदर बहुत सारे बोनी नेटवर्स होते हैं और मेंब्रेनस नेटवर्स भी होते हैं इस बात को समझाने के लिए यह मैंने अलग से इंटरनल लेर को यहां ड्रा किया है यह एक्जेक्ली इस जगा पर प्रेज़न था के मैंने समझाने के लिए सर्फ इसको अलग कर दिया और बड़ा कर दिया तो मेंब्रेनस ने बोनी लेबरिंथ जो होता है उसको उन्हें तीन पार्स के अंदर डिवाइड किया यह कोरेड लेबरिंथ जो है इसको कौकरिया कहते है उसके पीछे वेस्टिवियूल और यह सेमी सर्कुलर के नाल्स इन बोनी लेबरिंथ के अंदर जो है वो मेंब्रेनस लेबरिंथ प्रेजंट होता है और मेंब्रेनस लेबरिंथ अगर कौकरिया के अंदर प्रेजंट है तो उसे कौकरियर डक्ट कहेंगे इसी तरह जो you-l two partsänge वसको दो parts के अंदर डिवाइड कर दिया है एक अंटेरियर जो है इसको नाम दिये है secure और जो posterior वाला इसको हमने नाम दिया है utricle इसी तरह जो semi circular canal है इनके अंदर membranus labrains present होता है उनको हम कहते है semi circular damned तो इस दरह three sent circular canal हो गया और उनके corresponding तीन ही semi-circular ducts हो गए। दूसी बाद ये कि जो membranous labyrinth है, इसके अंदर fluid जो present होता है, इसको हम नाम देते हैं endolip का, और इस membranous labyrinth और इस bony labyrinth के बीच में, membranous labyrinth और bony labyrinth के बीच में जो fluid present होता है, उसको हम नाम देते हैं perillium. ये उसना दूस्ट दूसकी जोवे पिसके इंत्रच आउने ये, ये ँड़ीक हैं 20,000 उसके बीच आणे तनी वोड वूसं वाग़再 स ही इन ये उन्ट के बीच में अधसे की700 शाम स्सक्राल है, equisł झांड के लूं